एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। So welcome to High Study, my name is Nidhi and I am your GK educator. So आज मैं आपके लिए अगेन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आई हूँ जो कि करंट का है। तो अगर आप लोग सोच रहे होंगे ये तो जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए बेनिफिशियल है ये टॉपिक, हमारे लिए क्या, बट एग्जामिनेशन में कुछ भी आ सकता है और इन फ्यूचर आप लोग भी एग्ज़ाम पास करके कहीं ना कहीं किसी ना किसी डिपार्टमेंट में प्लेस किए जाएँगे, तो आप भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय होंगे, तो आपके सामने भी ये सिचुएशन आएगी कि आपको यूपीएस लेना चाहिए, यूनिफाइड पेंशन स्कीम का लाभ लेना चाहिए या एनपीएस। तो चलिए बिना किसी देरी के हम जानते हैं कि क्या है ये यूनिफाइड पेंशन स्कीम 2024। Okay, let get started. Unified pension scheme क्या है? दिस पेंशन स्कीम आप देख सकते हैं, this pension scheme will benefit to 23 lakh central government employees. अभी ये जो स्कीम है ये सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए है, बट गवर्नमेंट के द्वारा क्या कहा गया, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अगर स्टेट भी इस स्कीम को इंक्लूड करेंगे तो क्या होगा कि if state government will adopt this policy then number of uh, government employees are 90 lakh, तो 90 लाख की संख्या हो जाएगी। ठीक है, बट करेंट में कितने लोग बेनिफिट रहेंगे, किस किन लोगों को बेनिफिशियल रहेगा ये यूनिफाइड पेंशन स्कीम? केवल 23 लाख लोगों को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं इसके साइलेंट फीचर्स की कि क्यों ये लाया गया और इसमें क्या-क्या आंकड़े हैं और ये is it beneficial for everyone और नॉट. ओके, तो पहला पॉइंट है हमारा, इसमें दे रखा है कि 50% of the average basic pay drawn over 12 month prior to superannuation for a minimum qualifying service of 25 years, 25 साल तक। ठीक है, तो इसमें क्या दे रखा है कि जैसे आप अपनी सर्विस के लास्ट ईयर में रहे, ठीक है, तो लास्ट ईयर में आपकी जितनी सैलरी होगी, बेसिक सैलरी, उसकी एवरेज का 50%, ठीक है, 50% जो है वो आपको मिनिमम क्वालिफाइंग सर्विस आपकी 25 साल होनी चाहिए, तो वो आपका जो है वो पेंशन अमाउंट बन जाएगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं दूसरे फीचर की। तो इसमें दे, दे रखा है कि 60% of the pension of the employee immediately before her and his demise. अब बात करते हैं, अगर मान लीजिए किसी एम्प्लॉय की मृत्यु हो जाती है, ठीक है, तो उसमें उस केस में क्या होगा कि उसमें sixty percent of the pension of employees immediately before her his demise. मान लीजिए कि वो उसकी सर्विस जो भी रही हो, बट क्या होगा कि उस सर्विस के अंतराल में, उस सर्विस के अंतराल में उस समय करंट में उसकी जो सैलरी होगी उसका सिक्सटी परसेंट जो है वो पेंशन एज अ पेंशन उसके नॉमिनी को, उसके घर वालों को मिलेगी। ठीक है, तो आप कह सकते हैं कि ये सेकंड पॉइंट जो है वो फैमिली पेंशन के लिए है। ठीक है, चलिए अब आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं ten thousand month of superannuation after minimum ten year of service. इसमें साफ साफ दे रखा है इस यूनिफाइड पेंशन स्कीम में कि मिनिमम आपकी सर्विस जो है वो आपकी दस साल होगी, तभी क्या होगा, तभी आपको दस हजार रुपये पर मंथ जो है वो पेंशन स्टार्ट आपकी हो जाएगी। बट उसके लिए क्या होगा, आपका मिनिमम जो सर्विस है वो दस साल की होनी अनिवार्य है। ठीक है, चलिए बात करते हैं आगे। Assure pension, assure family pension. Assure pension मैंने आपको बता दी थी fifty percent of the average basic pay। ठीक है, assure family pension, family pension कब होगी, जब वो एम्प्लॉय की मृत्यु हो जाएगी तो उस अंतराल में जो सैलरी होगी वो उसका सिक्सटी परसेंट क्या होगा, फैमिली को मिलेगा as a pension. Minimum pension depend upon the inflation indexation. देखिए इसमें भी क्या होगा, ये पेंशन जो भी आंकड़े हैं, जो भी टोटलिटी है वो कैसे डिफाइन की जाएगी, वो ऐसे डिफाइन की जाएगी उस समय जो इन्फ्लेशन का इंडेक्सेशन जो भी चल रहा हो। इन्फ्लेशन मान लीजिए कि बढ़ गई तो उस हिसाब से आपके पेंशन का जो डेटा है, पेंशन जो है वो भी आपकी बढ़ के मिलेगी। ठीक है, चलिए बात करते हैं आगे। अब कंपैरिजन देख लेते हैं कि एनपीएस की, एनपीएस का कंपैरिजन, जो यूपीएस जो नया पेंशन स्कीम आया है उन दोनों का कंपैरिजन देख लेते हैं। ठीक है, देखिए एनपीएस कब लॉन्च की गई थी, ये 2004 में लॉन्च की गई थी और उस समय जो प्रधानमंत्री थे वो कौन थे, अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। तो उनकी गवर्नमेंट में ये एनपीएस national pension scheme जो है वो लॉन्च की गई। ठीक है, अब बात कर लेते हैं, कंपैरिजन की बात कर लेते हैं कि national pension scheme अच्छी है या यूपीएस। आप डिसाइड करिएगा, बट मैं तो डेटाज लेके आई हूँ, मैं आंकड़े लेके आई हूँ, मैं किसी भी पक्ष में नहीं हूँ। ठीक है, चलिए बात करते हैं NPS required definite contribution but UPS will get fixed benefit. देखिए एनपीएस में क्या कहा गया है कि आपके पास आपका जो कंट्रीब्यूशन है, इस national pension scheme में क्या कहा गया है कि आपका जो कंट्रीब्यूशन है वो डेफिनेट होना चाहिए, मतलब एक कंट्रीब्यूशन होना चाहिए, वेरिएशन नहीं होना चाहिए, ना तो मिनिमम होना चाहिए ना बहुत ज़्यादा मैक्सिमम। बट यूपीएस में क्या है, यूनिफाइड पेमेंट वो पेंशन स्कीम में क्या है, इसमें बताया गया है कि आपको फिक्स बेनिफिट मिलेगा, मतलब आपका कंट्रीब्यूशन किसी भी हिसाब का हो बट आपको जो बेनिफिट मिलेगा, उसका जो पेंशन मिलेगी वो फिक्स अमाउंट में मिलेगी। ठीक है, अब बात करते हैं सेकंड पॉइंट की। तो NPS does not have guaranteed pension and UPS 50% of the average salary. ये मैं आपको बता चुकी हूँ। देखिए एनपीएस में उन्होंने साफ-साफ कह रखा है कि इसमें कोई गारंटीड पेंशन नहीं होती। ठीक है, इसमें क्या होता है, जैसे आपका जो एनपीएस है, आपका एनपीएस कटा तो आपका एनपीएस कटा तो वो आ, मतलब डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में उसको इन्वेस्ट किया। फॉर एग्जांपल जैसे आपका इक्विटी में इन्वेस्ट किया, गवर्नमेंट सिक्योरिटी में इन्वेस्ट किया, ठीक है, तो अगर उसके रिटर्न अच्छे होंगे तो उस हिसाब से आपको क्या होगा, आपको पेंशन मिलेगी। बट इसमें साफ-साफ दे रखा है कि आपकी गारंटीड पेंशन नहीं है। बट यूपीएस में क्या है, साफ-साफ दे रखा है कि 50% जो है वो आपको मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट वन की। In NPS government contribution 40%, UPS में 18.5%। इसमें साफ-साफ दे रखा है कि एनपीएस national pension scheme में जो गवर्नमेंट का कंट्रीब्यूशन है वो कितना है, वो कितना दे रखा है, साफ-साफ दे रखा है कि गवर्नमेंट का कंट्रीब्यूशन कितना दे रखा है, 40% है ना, और उसमें कितना दे रखा है, एक मिनट रुकिए, देखिए 40% दे रखा है और यूपीएस में 18.5%। ठीक है, तो आप साफ-साफ देख सकते हैं कि किसमें अच्छा जो है वो रिटर्न मिलेगा, अच्छी पेंशन जो बनेगी वो कौन सी पेंशन स्कीम में बनेगी। चलिए आगे बात करते हैं। इन एनपीएस, देखिए in NPS employee contribution 10% and UPS has a same 10%। इसमें एम्प्लॉय की कंट्रीब्यूशन में कोई वेरिएशन नहीं हुआ है। national pension scheme में भी एम्प्लॉय की जो कंट्रीब्यूशन है वो 10% है और यूपीएस में भी एम्प्लॉय की कंट्रीब्यूशन कितनी है, 10% है। ठीक है, in NPS there are diverse option but UPS primarily government security. देखिए एनपीएस में national pension scheme में उन्होंने बोला कि diverse option, diverse option in the sense equity share में इन्वेस्ट कर दिया, गवर्नमेंट सिक्योरिटी में इन्वेस्ट कर दिया, या फिर एन नंबर ऑफ इन्वेस्टमेंट जितने भी हैं उसमें इन्वेस्ट कर दिया। बट इसमें क्या दे रखा है यूनिफाइड पेमेंट pension scheme में, इसमें साफ साफ दे रखा है कि वो उनका प्राइमरी फोकस क्या होगा, गवर्नमेंट सिक्योरिटी पे होगा। इसमें यूपीएस में गवर्नमेंट जो है वो आपकी गारंटी ले रही है, इसलिए यूपीएस जो यूनिफाइड पेमेंट स्कीम है इज द बेटर बेटर है किससे, एनपीएस national pension scheme से, है ना, साफ साफ दे रखा है आपको। अब बात करते हैं नेक्स्ट वन की। In NPS national pension scheme risk depend upon the market policy and UPS there is lower risk due to the government guarantee. देखिए आपको साफ साफ दे रखा है कि national pension scheme में आप जब डाइवर्स ऑप्शन में इन्वेस्ट करेंगे तो आपको रिस्क उतना ही मिलेगा, उतना ही मार्केट के का जो भी चल रहा होगा, जो भी पॉलिसीज चल रही होंगी उस हिसाब से आपको रिटर्न मिलेगा या फिर रिटर्न मिलेगा और रिस्क भी ज़्यादा है। बट यूनिफाइड पेमेंट स्कीम में क्या है, प्राइमरी फोकस क्या होता है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज पे होता है। तो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज पे होगा, गवर्नमेंट ने गारंटी ली है तो यहाँ पे रिस्क भी है वो लोअर रहेगा, ठीक है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? आई होप कि आप लोग यूनिफाइड pension scheme जो गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की थी 24 अगस्त 2024 में, ये आपको काफ़ी कुछ आप लोग सीखे होंगे इस वीडियो से और आपको काफ़ी डिटेल नॉलेज इसके बारे में मिली होगी, ठीक है। कितना कंट्रीब्यूशन सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा किया जा रहा है, गवर्नमेंट के द्वारा कितना कंट्रीब्यूशन किया जा रहा है और कितना जो है एज अ पेंशन बनेगी जो एम्प्लॉयज़ हैं। तो आप आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। So thank you so much, have a nice day.